Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो हम लोग अब सॉल्व करने वाले हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन 2023 का पेपर। ओके, इसमें आपका जनरल नॉलेज या जनरल साइंस का क्वेश्चन पेपर आपसे यहाँ मैं आपको सॉल्व करवाने वाला हूँ। 2023 में ये पेपर हुआ था फरवरी में। सो आइए करते हैं इसके क्वेश्चंस को सॉल्व। देखिए, पहला क्वेश्चन नंबर आपके सामने क्वेश्चन नंबर 21 है जनरल अवेयरनेस का। यहाँ पर आपके सामने एसर्शन एंड रीजन दिए गए हैं, तो मैं पढ़ता हूँ, हिंदी में पढ़ूंगा मैं। देखिए क्या कहा गया है, राज्य भारत के संविधान द्वारा गारंटीकृत वाक स्वतंत्र और अभिव्यक्ति के अधिकार के प्रयोग पर युक्ति युक्त निर्बंधन लगा सकते हैं। मतलब जो स्टेट्स हैं, ओके, जो इंडियन गवर्नमेंट ने जो रूल्स बनाए हैं, state can impose reasonable restriction on the exercise of right to freedom. किस पर रोक लगा सकते हैं? राइट टू फ्रीडम पर, of right to freedom of speech, मतलब कि अभिव्यक्ति के अधिकार पर, स्पीच एंड एक्सप्रेशन, अभिव्यक्ति के आधार पर रोक लगा सकते हैं, guaranteed by the Indian constitution, guaranteed by the Indian constitution, ठीक है ना। तो आ, मतलब गारंटीकृत जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने अधिकार दिया उस पर ये क्या लगा सकते हैं, रोक लगा सकते हैं, है ना। ये यहां लिखा है युक्ति युक्त निर्बंधन, युक्ति युक्त मतलब कि एक तरीके से रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन कह लो, है ना, तो लगा सकते हैं। चलो ये कथन है, ये दिया आपको कथन। अब इसका रीजन क्या दिया गया, reasonable restriction can not be imposed on right to freedom of speech and expression in relation in relation to contempt of court, ठीक है ना। आ, मतलब कह रहा है कि इसमें कि न्यायालय की अवमानना के संबंध में, न्यायालय की अवमानना के संबंध में वाक स्वतंत्र और अभिव्यक्ति के अधिकार पर युक्तियुक्त निर्बंधन नहीं लगाया जा सकता। न्यायालय की अवमानना के संबंध में वाक स्वतंत्र और अभिव्यक्ति के अधिकार पर युक्तियुक्त निर्बंधन नहीं लगाया जा सकता है। ओके, चलिए ठीक है, तो बताइए आ, क्या है यहां पर सही आंसर? ए सही है, आर गलत है, ए और आर दोनों सही है। देखिए पहला वाला तो बिल्कुल सही दिख रहा है आपके पास, है ना, क्योंकि राज्य जो होते हैं अभिव्यक्ति के आधार पर निर्बंधन लगाते हैं, जैसे कि कोई कम्युनल वायलेंस वगैरह होता है तो उस समय राज्य जो होते हैं लगा देते हैं। ओके, जैसे कि अभी कोरोना आया था, कोविड आया था, तो राज्यों ने किसी भी प्रकार के रैली, किसी भी प्रकार के धार्मिक समारोहों पर अभिव्यक्ति के आधार पर उन्होंने निर्बंधन लगा दिया था। तो पहला वाला तो जो है सत्य है। ओके, अब देखिए दूसरा क्या है, न्यायालय की अवमानना के संबंध में वाक स्वतंत्र और अभिव्यक्ति के अधिकार पर युक्तियुक्त निर्बंधन नहीं लगाया जा सकता। बिल्कुल गलत बात है भाई, जो चीज कोर्ट में चल रही है न्यायालय की अवमानना के संबंध में, है ना, मतलब कि ऐसा नहीं है कि न्यायालय की अवमानना, जहां पर न्यायालय की अवमानना है है ना, वहाँ पर भी इस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ए तो सही है मगर आर जो है गलत है। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? ए सही है और आर गलत है, मतलब फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए तो दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 आ गया है, ये क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 22 तो ये तो सही हो गया। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर यहाँ पे आंसर गिवन थ्री है। ओके, तो जिस भी बच्चे ने किया है ये गलत हो गया, उसे जीरो मार्क्स दिए जाएंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या था? इसका करेक्ट आंसर है ए, क्योंकि यहाँ पे भारत राज्य जो है भारत के संविधान द्वारा जो मतलब अपन को अधिकार मिला है अभिव्यक्ति का, उस पर राज्य जो होता है युक्तियुक्त मतलब एक रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर जीरो मार्क्स। चलिए सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। Yes, which of the following statement is correct about the agile approach to policy making? Okay, एक कुछ कोई अप्रोच है जिसका नाम है A G I L E. Okay, I don't know pronunciation इसका एजाइल है या एगिल है। तो क्या कह रहा है कि which of the following statement is correct, आपको बताना है कि इस एगिल अप्रोच में कौन सा सही है। It follows a rigid up front plan for implementation. Rigid up front मतलब कि यह क्रियान्वयन के लिए एक सख्त अप फ्रंट प्लान योजना का पालन करती है। Okay, then it does not use feedback loop, यह फीडबैक लूप का प्रयोग नहीं करती है। It uses real time adjustment, यह रियल टाइम समायोजन का प्रयोग करती है। एंड फोर्थ है it is the same as waterfall framework to policy making, यह नीति निर्माण की वाटरफॉल फ्रेमवर्क पद्धति के समान है। तो ये जिन लोगों ने इससे संबंधित लिटरेचर पढ़ा है या मैटर पढ़ा है उन्हीं को पता होगा। तो फिलहाल मैं आपको आंसर बता देता हूं। क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, यह रियल टाइम समायोजन का प्रयोग करती है। ओके, जो एगिल पद्धति है यह रियल टाइम समायोजन का उपयोग करती है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर वन है जो कि गलत है, तो कितने मार्क्स मिलेंगे? जीरो। इसका करेक्ट ऑप्शन है थ्री। ओके, चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number twenty three. Question number twenty three, who had devised the policy called the doctrine of lapse in colonial India? Who has devised the policy called doctrine of lapse? Doctrine of lapse नाम की योजना कॉलोनियल इंडिया में किसने डिवाइस की थी? औपनिवेशिक भारत में हड़क हड़प नीति के जन्मदाता कौन थे? मतलब जिस समय भारत में उपनिवेश हुआ करते थे उस समय भारत में हड़प नीति के जन्मदाता कौन थे? Lord Dalhousie, Lord Hastings, okay, Lord Cornwallis and Lord Wellesley. Okay, तो बहुत लोगों को पता होगा कि हड़प नीति जो है लॉर्ड डलहौजी ने दी थी। ओके, सो करेक्ट आंसर भी इसका जो है लॉर्ड डलहौजी है, बट यहाँ गलत है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने नहीं दिया था। सो लॉर्ड डलहौजी ही इसका सही आंसर है। हड़प नीति किसके नाम से जानी जाती है? लॉर्ड डलहौजी के नाम से हड़प नीति को जाना जाता है। चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है question number 24। Yes, which of the following is the finest iron ore with the with high content of iron up to 70%? 70% iron रखने वाला, जिसमें 70% आयरन है, कौन सी अयस्क है? ओके, कौन सा लोह अयस्क है जो 70% आयरन रखता है? Okay, hematite, magnetite, mica, cobalt. Okay, hematite, magnetite, mica, cobalt. तो देखिए ये तो आयरन के टाइप ही नहीं है, कोबाल्ट और माइका दो टाइप है, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट। इन दोनों में जो सबसे अच्छा आयरन होता है वो मैग्नेटाइट होता है। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर नंबर 2 करेक्ट है। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ? मैग्नेटाइट। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25। Which among the following was the earliest arms control treaty which banned under which banned nuclear weapon test in other in outer space and underwater? निम्नलिखित में पहली शस्त्र नियंत्रण संधि कौन सी थी जिसने बाहरी अंतरिक्ष और पर-, पानी के नीचे परमाणु हथियार परीक्षण को प्रतिबंधित किया था? कौन सी शस्त्र नियंत्रण संधि थी? पहला नॉन न्यूक्लियर पॉलीफरेशन ट्रीटी, परमाणु अप्रसार संधि, देन सीमित परीक्षण प्रतिबंध संधि, लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी, सामरिक हथियार सीमांकन वार्ता, स्ट्रेटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक्स, व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, comprehensive nuclear test ban treaty. बताइए कौन सा था? ओके ओके, तो इसका सही आंसर था B, limited test ban treaty. इसके अनुसार आप जो है बाहरी आकाश, बाह्य अंतरिक्ष और पानी के नीचे परमाणु हथियार, अ, के प्रयोग को, उनके परीक्षण को प्रतिबंधित किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर भी 2 है। सो 1 मार्क्स दिए जाएंगे यहाँ पर स्टूडेंट को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 26, which of the following units make cellulose? Cellulose को बनाने की इकाई कौन सी है? किस इकाई से सेलुलोज का निर्माण होता है? Okay, fructose, glucose, sucrose, ribose.
ओके, बताइए। सो, इसका करेक्ट आंसर है ग्लूकोज। ग्लूकोज जो होते हैं वो सेलुलोज का निर्माण किया करते हैं। सो आंसर भी गिवन है टू और करेक्ट आंसर इज़ टू है। सो, किससे निर्माण होता है सेलुलोज का? ग्लूकोज से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following are oviparous animal? इसमें से कौन सा एनिमल जो है, which of the following are oviparous animal, इसमें से कौन सा पशु अंड प्रजक है, अंडे देने वाला कौन सा है? मतलब ऑब्वियसली अंडे देने की बात ही जो है, अंड प्रजक मतलब अंडे देने वाला। मुर्गी और बिल्ली, तो बिल्ली तो होती नहीं है, बच्चे देती है बिल्ली। बिल्ली और कुत्ता दोनों ही बच्चे देते हैं। कौवा और कुत्ता, कुत्ते तो बच्चे होते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी होगा, मुर्गी और कौवा होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन था, कक्षा पाँच के भी बच्चे इसका जवाब दे देंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, वो among the following players won the FIFA World Cup 2022 young player of the tournament? Okay, Kylian Mbappe, Alex Mac S Lier, okay, Allister, Rodrigo De Paul and Enzo Fernandez. तो आपको बताना है कि किसको जो है प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड मिला है, क्वेश्चन नंबर 28 का। तो इसका आंसर है क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर है फोर, एंजो फर्नांडेज जो हैं उनको मिला है young player of the tournament का अवार्ड। क्वेश्चन नंबर 28 का फोर करेक्ट आंसर है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पर <clears throat> जीरो मार्क्स मिलेंगे क्योंकि जिस स्टूडेंट ने लगाया है उसने वन लगाया है और वन आंसर नहीं है। आंसर है Enzo Fernandez. Enzo Fernandez is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन है, who among the following won the Sahitya Akademi Yuva Puraskar? Sahitya Akademi Yuva Puraskar in Sanskrit language, Sanskrit भाषा का साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार किसने जीता है, किस लेखक को मिला है साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार? क्वेश्चन नंबर 29, तो इसका करेक्ट आंसर है थ्री, श्रुति प्रसाद कनितकर को युवा पुरस्कार साहित्य अकादमी का मिला है। ओके, तो साहित्य अकादमी का युवा पुरस्कार मिला है श्रुति प्रसाद कनितकर को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये लास्ट क्वेश्चन होगा जीके का। ओके, एक मिनट, ट्वेंटी नाइन तक हो चुका है। यस, क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है ये लास्ट क्वेश्चन है जीके का, बट आई थिंक ये ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही है। ओके, ये देखिए, ये मुझे कंप्यूटर का क्वेश्चन एक्चुअली ज़्यादा लग रहा है। थर्टी क्वेश्चन तो वैसे हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है, परंतु जीके में आ गया तो क्या दिक्कत है। यूएसबी आपको बतानी है कि यूएसबी क्या होती है। Connect peripheral in which data is transferred serially, file format use to image, image file. तो भाई ये तो देखिए जीआईएफ जो होती है, कंप्रेस्ड इमेज फाइल जो होता है ये हुआ करता है। ओके ठीक है, enables to across program computer through the image objects are link to the program, enables user to access program on a computer.
Through image objects that are link to the program, ये हो गया। अगला देखते हैं, देखिए यूएसबी सबसे सिंपल है यहाँ पे, कनेक्ट्स पेरिफेरल्स। तो यूएसबी जो होती है पेरिफेरल्स को कनेक्ट करती है। फर्स्ट का फोर्थ केवल एक ही ऑप्शन में है, तो इसका आंसर फोर होना चाहिए। तो कौन सा क्वेश्चन है? थर्टी क्वेश्चन है और थर्टी का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। ओके, तो यहाँ पे एक स्टूडेंट ने किया भी फोर है तो वन मार्क्स दिए जाएंगे। तो थर्टी का क्वेश्चन नंबर फोर है। ओके, तो क्लियर हो गया। और देखिए यदि बाकी ऑप्शंस को मैं देख लूं तो बी का फर्स्ट आ रहा है। बी क्या है? ग्राफिक यूजर इंटरफेस जीयूआई। तो जीयूआई क्या करता है? Enable user to access program on a computer through image objects that are linked to the program. तो जीयूआई का नाम ही होता है ग्राफिक यूजर इंटरफेस। Then इसके बाद जीआईएफ क्या होती है? सी का सेकंड दिया गया है, बिल्कुल सही बात है, एक file format use to compress image files. और ओसीआर क्या होता है? A software design to take scan text input and convert into the ASCII code equivalent. तो ओसीआर जो होता है स्कैनर के जैसे काम करता है, जो स्कैंड टेक्स्ट इनपुट को लेता है और उनको आस्काई कोड में इक्विवेलेंट में कन्वर्ट कर देता है। तो ये हो गया सारे क्वेश्चन हमारे किसके? जनरल नॉलेज के। डन।